नमस्कार गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel the doctors factory में। एक बार फिर हम आ चुके हैं नया सेशन लेके नए कंटेंट्स के साथ। इस चैनल पे आपको मिलेंगे नीट से रिलेटेड सारे के सारे कंटेंट्स, जैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग्स, जैसे टॉपिक, न्यूमोनिक्स, ये सारी सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है। आज हम लोग शुरू करेंगे reproduction in organism class 12th का पहला चैप्टर, जो कि नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट रखता है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है वो लाइक ज़रूर करेंगे और अपने जो भी पॉइंट ऑफ व्यूज़ है वो हमसे शेयर करेंगे कमेंट्स के माध्यम से, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करेंगे। और जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि कोई भी नया वीडियो आप मिस ना कर पाए। तो आइए let's start. तो गाइस, जैसा कि चैप्टर का नाम है reproduction in organism, इस चैप्टर में हम लोग ऑर्गेनिज्म के reproduction के बारे में जानेंगे, जो कि मैंने पिछले वीडियोस में आपको बता दिया था। ऑर्गेनिज्म तीन तरह के ही होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स और एनिमल्स। तो हम लोग इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म के reproduction के बारे में भी पढ़ेंगे, जैसे अमीबा के बारे में, प्लांट्स के reproduction के बारे में भी जानेंगे और एनिमल के reproduction के बारे में भी जानेंगे, क्योंकि अगले चैप्टर में प्लांट reproduction के बारे में हम लोग बहुत डीपली पढ़ने वाले हैं और उसके अगले चैप्टर human reproduction में ह्यूमन के reproduction के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से जानने वाले हैं। तो जिन लोगों ने मेरा पिछला सेशन नहीं देखा है वो पिछले सेशन को भी देख लें, पिछली क्लास को भी देख लें, ताकि आपको समझ में आ सके कि ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं और कैसे होते हैं। ओके, तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे reproduction के बारे में। देखिए, reproduction का मतलब होता है एक ऐसा प्रोसेस जिससे नए ऑर्गेनिजम्स का प्रोडक्शन होता है, जो ऑर्गेनिज्म पहले से धरती पर रह रहे हैं, जिनको पेरेंट्स कहते हैं। It is the process of production of new organism from parental organism, जो कि अपने माता पिता से सिमिलर होंगे और उनके शरीर से फिजिकली इंडिपेंडेंट होंगे। जैसे कि दो बच्चे आपस में जुड़े रह सकते हैं, लेकिन कोई भी ऐसा बच्चा अपने माता से जुड़ा हुआ नहीं रह सकता। reproduction लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट फंडामेंटल फीचर है, वो ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन याद रखेंगे, reproduction कभी वेल डिफाइनिंग फीचर नहीं होता लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म नहीं होगा जो रिप्रोड्यूस ना करे तो उसे लिविंग बीइंग नहीं कहेंगे, उसे लिविंग बीइंग कंसिडर करते हैं। तो ये एक फंडामेंटल बेसिक फीचर है, ठीक है, लेकिन ये वेल डिफाइनिंग फीचर नहीं होता है।
अब बात आता है कि reproduction क्यों करते हैं, reproduction का नीड क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, क्या ज़रूरत पड़ा था। तो सबसे पहला हम लोग समझेंगे continuity of life on earth. अगर कोई ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस ना करे तो धीरे धीरे सारे लिविंग बीइंग अर्थ से ख़त्म हो जाएंगे, और अगर लिविंग बीइंग ही ख़त्म हो गए तो लाइफ नाम का चीज़ ही नहीं बचेगा। दूसरा, किसी एक पर्टिकुलर प्रजाति के कंटिन्यूटी के लिए, for the continuity of any particular species, जैसे अगर सारे टाइगर्स रिप्रोड्यूस करना बंद कर देते हैं तो टाइगर्स का तादाद घटने लगेगा, क्योंकि हर एक जानवर का अपना एक लाइफ स्पैन होता है। अगर वो मरने लगेंगे तो एक वक्त पे वो विलुप्त हो चुके होंगे। नेक्स्ट है to maintain the death rate and birth rate. Death rate और बर्थ रेट को बैलेंस रखने में मदद करता है। जितने लोग मरे हैं उतने नए लोगों का जन्म होता है, तो वो हमारे इकोसिस्टम को बैलेंस रखता है। अन्यथा इकोसिस्टम में अनबैलेंसिंग क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि इकोसिस्टम एक दूसरे पर डिपेंड रह के ही बनता है। नेक्स्ट, वेरिएशन के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वेरिएशन होगा तो ही इवोल्यूशन होगा। तो अगले स्टेप इवोल्यूशन के लिए ज़रूरी। इवोल्यूशन का मतलब change with respect to time. पुराने चीज़ों में धीरे धीरे इतना बदलाव हो जाए कि वो पूरी तरीके से बदल के नए रूप में चेंज हो जाए, ठीक है। उसके बाद आता है जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करने के लिए reproduction की ज़रूरत होती है। माता पिता के कैरेक्टर्स को बच्चों में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है reproduction की, और हाइब्रिडाइजेशन के एक्सपेरिमेंट्स में भी reproduction की ज़रूरत पड़ती है, जो कि आपने class 10 जेनेटिक्स में पढ़ा होगा, ठीक है। अब हम जानते हैं reproduction के टाइप कितने होते हैं। तो बेसिकली reproduction के दो टाइप होते हैं, एक असेक्सुअल और एक सेक्सुअल। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे asexual reproduction किसे कहते हैं। asexual reproduction जिसमें कोई भी सेक्स सेल या गैमेट इन्वॉल्व नहीं होता है, इसमें कोई भी गैमेट इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। तो गैमेट दो तरह के होते हैं, मेल और फीमेल। That means इसमें सिंगल पेरेंट होगा। asexual reproduction में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं और उसमें किसी तरीके का गैमेट नहीं है। जब इसमें किसी तरीके का गैमेट इन्वॉल्व नहीं हो रहा है तो कोई भी मियोसिस डिवीजन इसमें पार्ट नहीं लेगा, सिर्फ माइटोसिस डिवीजन होगा। और जब गैमेट्स ही नहीं है तो न फर्टिलाइजेशन होगा, न एम्ब्रायो फॉर्मेशन होगा, न जाइगोट फॉर्मेशन होगा। किसी भी तरीके का जेनेटिक मटेरियल का मिक्सिंग, डीएनए आरएनए का मिक्सिंग asexual reproduction में नहीं होता है। ऊपर से ये बहुत ही फास्ट प्रोसेस होता है। तो जब सारे के सारे माइटोसिस डिवीजन से बन रहे हैं, इसमें किसी भी तरीके का वेरिएशन नहीं आएगा, जिसकी वजह से ये कभी इवॉल्व नहीं कर पाते, इवॉल्यूशन इनमें नहीं होता है और सब के सब एक जैसे दिखते हैं, जिसे हम आइडेंटिकल बोलते हैं या क्लोन्स बोलते हैं। तो इसका डेफिनेशन कुछ इस तरह होगा asexual reproduction का। It is the production of new organism without involving the gamete, जो कि गलत है। गैमेट्स इन्वॉल्व होते हैं, बस गैमेट फर्टिलाइज नहीं करते। With single parent, single parent के इन्वॉल्वमेंट से यहाँ पर ऑर्गेनिज्म बनता है।
अब आते हैं sexual reproduction में। It is the production of new organism from involving of gametes and two parents needed. इसमें क्या होता है, दो पेरेंट्स, एक मदर और एक फादर, मीन्स एक मेल और एक फीमेल, दो गैमेट्स बनाते हैं, एक मेल गैमेट और एक फीमेल गैमेट। मेल गैमेट को स्पर्म सेल कहते हैं, फीमेल गैमेट को हम लोग ओवा सेल कहते हैं। और प्लांट्स के केसेस में अलग होते हैं। जब गैमेट्स यहाँ पर इन्वॉल्व हो रहा है तो बॉडी ग्रोथ के लिए माइटोसिस तो चाहिए ही चाहिए, जन्म से मृत्यु तक, लेकिन गैमेट्स बनाने के लिए मियोसिस डिवीजन भी आ जाएगा, तो इसमें मियोसिस और माइटोसिस दोनों इन्वॉल्व करेगा। जब गैमेट है तो sexual reproduction में फर्टिलाइजेशन भी होगा, जाइगोट भी फॉर्म करेगा और एम्ब्रायो भी फॉर्म करेगा। जब फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो मिक्सिंग ऑफ जेनेटिक मटेरियल भी हो जाएगा। ये asexual reproduction के कंपेयर में थोड़ा स्लो प्रोसेस होता है और ये वेरिएशन क्रिएट करता है, क्योंकि दो अलग अलग ऑर्गेनिजम्स कंबाइन कर रहे हैं, एक मेल और एक फीमेल, इस कारण से इसमें वेरिएशन आता है। Variation is good for the organism और ये डेवलप करता है इवोल्यूशन। और इसके जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, इसे क्लोन कंसिडर नहीं किया जा सकता है। तो जब डिफरेंस लिखने की बारी आएगी आपके क्वेश्चंस में, जो कि बोर्ड्स में भी आते हैं, सेक्सुअल और असेक्सुअल में डिफरेंस लिखने के, तो आप यहाँ से डिफरेंस लिख सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे लाइफ स्पैन क्या होता है। लाइफ स्पैन हिंदी में बोले तो उम्र, ठीक है। तो the time duration from birth to natural death is called life span. जन्म से लेके नेचुरल डेथ, अपने आप मर जाना, एक्सीडेंट में नहीं होना चाहिए, मर्डर, सुसाइड, ये सब कुछ कंसिडर नहीं किया जाएगा। नेचुरल डेथ अगर हो जाता है उस समय के ड्यूरेशन को हम लोग कहते हैं कि ये लाइफ स्पैन होता है। लाइफ स्पैन में हमारे बहुत सारे फेजेस होते हैं, जैसे चार फेजेस कंसिडर किए जाते हैं। पहला जुवेनाइल फेज, जिसको चाइल्डहुड मानते हैं, फिर मैच्योरिटी फेज होता है, फिर एजिंग होता है और then death होता है। मैच्योरिटी को हम लोग अडल्टहुड मान सकते हैं, एजिंग्स को आप बुढ़ापा मान लो, ठीक है, और डेथ में तो फुल स्टॉप हो जाता है, फाइनल स्टेज, खत्म कहानी, ठीक है, टाटा बाय बाय। सबसे पहले हम लोग सीखेंगे जुवेनाइल फेज किसे कहते हैं। जुवेनाइल फेज का मतलब होता है during this phase organism grow करता है, डेवलप करता है और कैपेसिटी डेवलप कर रहा है, रिप्रोड्यूस कर रहा है। अभी आया नहीं है, अभी जस्ट कैपेसिटी डेवलप कर रहा है कि रिप्रोड्यूस करने की कैपेसिटी, लाइक प्यूबर्टी वगैरह। मैच्योरिटी में इस स्टेज में इंसान सेक्सुअली मैच्योर हो चुका होता है, या जो भी ऑर्गेनिज्म है सेक्सुअली मैच्योर हो चुका होता है, और वो स्टार्ट करता है reproduction. जितने भी बेबीज़ बना सकते हैं, 2 4 जो भी, ठीक है। पहले के हमारे स्लोगन्स होते थे हम दो हमारे दो, अब हमारे स्लोगन्स चेंज हो चुके हैं, हम दो हमारे गिनते रहो, ठीक है। तो इसको अडल्टहुड कहते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ बेबीज़ नहीं रखने चाहिए, गंदी चीज़ें होता है, पॉपुलेशन पर इफेक्ट पड़ जाता है। तीसरा आता है हमारा एजिंग फेज़। एजिंग का मतलब उम्र ढलना, चीज़ें उल्टा होना शुरू हो जाएंगी, यानी हमारा एनाबॉलिज्म जो होता है, नए नए सेल्स बनाना, वो थोड़ा कम हो जाता है और कैटाबॉलिज्म ज़्यादा हो जाता है, टूटने लगता है, रिंकल्स आ जाना, फेस पे झुर्रियाँ आ जाना, ये सारी चीज़ें बढ़ने लगती है। यानी it is senescence, ये इसको सेनेशंस भी कहते हैं। ये एक इरिवर्सिबल है, मतलब बुढ़ापे को आप वापस नहीं ला सकते। हाँ, कभी कभी मेकअप काम करता है बट हमेशा नहीं काम करेगा।
इरिवर्सिबल, प्रोग्रेसिव और डेट्रोरिएशन है, ठीक है। ये उम्र का ढलना होता है, इसी को हम लोग ओल्ड एज कहते हैं, इसी को बुढ़ापा कहते हैं। और डेथ, ये एक चौथा स्टेज हो गया जो फाइनल परमानेंट स्टॉपेज है सारे वाइटल एक्टिविटीज़ का, हमारे शरीर में हो रहे सारे वाइटल एक्टिविटीज़ का स्टॉपेज हो जाना, जिसकी वजह से हम लोग मर जाते हैं। अब हम लोग आते हैं पेज नंबर 4 NCERT के, उस पर एक फ़ोटो दिया है ढेर सारे जानवरों और पौधों का, जो कि कम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, उसमें से कभी कभी क्वेश्चंस नीट में आ जाते हैं। तो कुछ जानवरों का उन्होंने नाम दे रखा है और उसमें उनका एज they रखा है, जबकि बाकियों में उन्होंने नहीं दिया। तो मैं सबके बारे में बता देता हूँ। सबसे स्टार्टिंग से अगर शुरू करें हम लोग, एलिफेंट का जो होता है, एलिफेंट का 65 से 90 ईयर्स, सुनते जाएंगे और अपने बुक में लिखते जाएंगे। एलिफेंट का 65 से 90 ईयर्स। दूसरा रोज़ के बारे में जब हम लोग जानते हैं 5 to 7 years, dog का 20 ईयर्स, बटरफ्लाई का 1 से 2 वीक। और इसी में एक और बटरफ्लाई याद रखें, मे फ्लाई जिसे कहते हैं, वो 24 घंटा ही सर्वाइव करेगा। मे फ्लाई का लाइफ स्पैन 24 घंटा ही होता है। ओके, क्रो का 15 साल दे रखा है। बनाना ट्री जो होता है वो 20 साल होगा। काउ 15 साल, पैरोट 140 साल, क्रोकोडाइल 60 ईयर्स, हॉर्स भी 60 ईयर्स। ओके, जो फ्रूट फ्लाई जिसको ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर बोलते हैं 14 दिन। ओके, राइस प्लांट जो होता है वो 4 मंथ होता है। टॉर्टोइज काफ़ी सारे होते हैं, मीन्स 100 150 साल, कभी कभी 200 साल भी चले जाते हैं। बनियान ट्री हो गया, वो 300 साल तक, यानी 200 से 300 साल तक सर्वाइव कर जाता है। ह्यूमंस का पहले 100 ईयर्स था, then फिर 8 ईयर्स हुआ, then उससे कम हो गया। कुछ ऐसे जिनके बारे में आप नहीं जानते, वेल 37 ईयर्स उनका लाइफ स्पैन होता है। ओके, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जानेंगे, life span do not depend on size of an organism. ऐसा नहीं है कि अगर साइज़ आपका बड़ा है तो आप बहुत ज़्यादा दिन जी पाएंगे। जैसे पैरट 140 साल जीता है, साइज़ बहुत छोटा है। वेल इतना बड़ा साइज़ होने के बावजूद 37 ईयर्स तक ही सर्वाइव करता है। ठीक है, तो साइज़ इस पर डिपेंड नहीं कर रहा होता। हाथी बहुत बड़ा है फिर भी 65 तक ही सर्वाइव कर पाता है, जबकि टॉर्टोइज इतना छोटू सा है वो 150-200 साल आराम से निकाल लेता है, पता नहीं इतना देर करता है क्या है। ठीक है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो मरते नहीं, उनका कोई नेचुरल डेथ नहीं होता है, मतलब वो बस समय आने पर डिवाइड कर जाते हैं। तो ये इसीलिए बोला जाता है why unicellular organisms are immortal, because they do not die and they continue their life as their childrens या their organism. Next generation जो होगा उसके फॉर्म में वो अपना आगे लाइफ स्पैन क्रिएट कर रहे होते हैं। अब देखते हैं असेक्सुअल reproduction के टाइप। asexual reproduction के टोटल 5 टाइप्स होते हैं, जिसमें 3 ही इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे पहला फिजन, दूसरा बडिंग, तीसरा स्पोर फॉर्मेशन, चौथा फ्रैगमेंटेशन और पांचवा रीजनरेशन। सबसे पहले जानेंगे फिजन के बारे में। फिजन का मतलब होता है breakdown. It is the breakdown और डिवीजन ऑफ पेरेंटल बॉडी। किसी भी पेरेंटल बॉडी का टूटना और टूट के दो या दो से ज़्यादा हिस्सों में बंट जाना, इसी को फिजन कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ यूनिसेलुलर organisms में होगा। ध्यान से सुनें, ये सिर्फ और सिर्फ यूनिसेलुलर organisms में होगा, मतलब मोनेरा में, यानी बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ में ही पाया जाएगा और कहीं नहीं पाया जाएगा।
इससे जो ऑर्गेनिजम्स इनके बेबीज़ बनते हैं वो क्लोन होते हैं। और क्लोन का मतलब क्या होता है? वैसे ऑर्गेनिज्म जो मॉर्फोलॉजिकली मतलब बाहरी से और जेनेटिकली दोनों तरह से सिमिलर होने चाहिए। तो इसमें अगर पेरेंट ऑर्गेनिज्म टूटता है तो दो भागों में टूटता है, या तो दो ही हिस्सों में टूटेगा या दो से ज़्यादा हिस्सों में। अगर दो हिस्सों में टूटता है तो हम उसे कहते हैं बाइनरी फिजन। इसका क्या मतलब डेफिनेशन होता है? It is the reproduction in which parent organism divided into only two half. इसमें एग्जाम्पल में काफ़ी सारे आते हैं। तो देखिए टूटने का तरीका कैसा, अगर इरेगुलर है तो अमीबा, अगर ट्रांसवर्स है तो पैरामीशियम और प्लानेरिया, अगर लॉन्गिट्यूडनल है तो यूगलिना, अगर ऑब्लिक है, ऑब्लिक कटा है तो उसको हम लोग बैक्टीरिया बोल सकते हैं। अगर दो भागों में ना टूट के बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स उसने बना लिए, ठीक है, उसे मल्टीपल फिजन कहते हैं। मतलब in this if parent body divided into many daughter organism तो इसे हम मल्टीपल फिजन बोलेंगे। मल्टीपल फिजन का एग्जाम्पल होता है अमीबा और प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम जो मलेरियल पैरासाइट होता है। तो ये आज हमने ख़त्म करा और sexual reproduction का पहला टाइप फिजन और उसके पहले reproduction और लाइफ स्पैन। अब एक क्वेश्चन का टाइम। क्वेश्चन ये है कि वो कौन सा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो बाइनरी और मल्टीपल दोनों टाइप का फिजन कर सकता है। क्वेश्चन ये है कि वो कौन सा ऑर्गेनिज्म है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो बाइनरी और मल्टीपल दोनों टाइप का फिजन कर सकता है। अपने आंसर्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो, वरना लाइक करें, शेयर करें। Thank you. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।